ऑप्शन बाइंग की ये सबसे आसान स्ट्रेटजी है जो आपको पूरे यूट्यूब पे कहीं भी नहीं मिलने वाली। ये पूरी स्ट्रेटजी को आप सिर्फ पांच या दस हजार के साथ ट्रेड कर सकते हैं। इस स्ट्रेटजी के साथ आप स्टॉक्स में ट्रेड करिए, इंडेक्स में ट्रेड करिए, फ्यूचर्स में ट्रेड करिए, फॉरेक्स में ट्रेड करिए, कमोडिटीज में ट्रेड करिए, हर किसी के साथ ये सेम रूल्स अप्लाई होने वाले हैं। इस स्ट्रेटजी में आपको 90% से भी ज्यादा की एक्यूरेसी मिलने वाली है। हेलो एवरीवन, इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं एक बहुत ही ज्यादा सिंपल सी डायरेक्शनल स्ट्रेटजी। वेल, अगर आप ऑप्शन बाइंग करते हैं या अगर आप ऑप्शन सेलिंग करते हैं, अगर आप इंडेक्स में ट्रेड करते हैं, स्टॉक्स में ट्रेड करते हैं, कमोडिटीज में ट्रेड करते हैं, फॉरेक्स में ट्रेड करते हैं, किसी में भी आप ट्रेड करते हैं, यही सेम रूल्स के साथ आप इसको हर जगह ट्रेड कर सकते हैं एंड अच्छा खासा रिटर्न जनरेट कर सकते हैं। अब ये पूरी वीडियो कैसे रहने वाली है, सबसे पहले मैं आपको ये स्ट्रैटेजी के रूल्स बताऊंगा एंड मैं आपको ट्रेडिंग व्यू के चार्ट पे लेके जाऊंगा। साइमल्टेनियसली मैं आपको रूल्स के साथ एकदम प्रैक्टिकल एक्सप्लेनेशन दूंगा एंड उसके बाद हम थोड़ा सा इसको बैक टेस्ट करके भी देखेंगे ताकि आपको फुल पावर यहाँ पे कॉन्फिडेंस आ जाएगा स्ट्रेटजी के बारे में। एंड जैसा आप अभी यहाँ पे स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है directional strategy, option buying and option selling, because आप कुछ भी करते हो, आप फ्यूचर्स में भी ट्रेड करते हो, इसको आप बहुत ही अच्छे से ट्रेड कर सकते हैं because इसमें हम बस डायरेक्शन पकड़ने वाले हैं मार्केट की। तो अब देख लेते हैं कि ये स्ट्रेटजी के रूल्स क्या रहने वाले हैं। वेल, ये स्ट्रेटजी ना मैं आपको अभी ट्रेडिंग इंडिकेटर पे भी साथ के साथ दिखाने वाला हूं। जब भी उस पे सेल सिग्नल आता है, आप यहाँ पे या तो पुट ऑप्शन बाय कर सकते हैं अगर आप ऑप्शन बाइंग करना चाहते हैं, या आप कॉल ऑप्शन सेल कर सकते हैं अगर आप ऑप्शन सेलिंग करना चाहते हैं तो। एंड वाइस वर्सा, जब भी आपको बाय सिग्नल आता है, मतलब मार्केट ऊपर जाने वाली है, देन आप यहाँ पे कॉल ऑप्शन बाय कर सकते हैं अगर आप ऑप्शन बाइंग करना चाहते हैं, या फिर आप पुट ऑप्शन सेल कर सकते हैं अगर आप ऑप्शन सेलिंग करना चाहते हैं। ये बहुत बेसिक सी चीज मैंने बताई है, अगर आप काफी टाइम से ट्रेड कर रहे हैं, I am sure आपको ये चीज ऑलरेडी पता होगी मार्केट में। सो, ये मैंने ट्रेडिंग व्यू का चार्ट भी खोल लिया है एंड अगर आपको याद होगा कुछ टाइम पहले ही मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे एक इंडिकेटर के बारे में बताया था एंड उसी में बहुत सारी रिक्वेस्ट आई थी कि उसी इंडिकेटर के साथ हम अलग अलग स्ट्रेटेजीज देखें। So well here it is. आज मैं उसी इंडिकेटर के साथ एक आपको बहुत ही जबरदस्त स्ट्रेटजी बताने वाला हूं एंड बस मैं आपको एक सेकंड के लिए ट्रेलर के लिए बस ये दिखा देता हूं। ये देखिए सेल सिग्नल आया है 250 पे एंड उसके बाद आप देख सकते हैं कितनी बड़ी मूव मार्केट में आई है हमें कैप्चर करने को। वेल, ऐसे ही कुछ आपको दिखने वाला है एंड I am sure ऐसे ही कुछ आप हैरान रहने वाले हैं। बस वीडियो के एंड तक आप बने रहिए। तो गाइज ये तो मैंने आपको पहली वीडियो में ही बता दिया था, अगर आपने वो पहली वीडियो नहीं देखी है आप वो जाके देख सकते हैं। उस वीडियो का लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा ताकि आप वो देख सकते हैं एंड आपको ऊपर भी कहीं आई बटन पे मिल जाएगी वो वीडियो। तो उसमें मैंने पहले ही बताया था कि अगर आपको वो इंडिकेटर चाहिए देन ये आपको इनवाइट ओनली का ऑप्शन मिलता है, उस पर निफ्टी एल्गो आप सेलेक्ट कर सकते हैं एंड उसके बाद ही आपको ये सिग्नल आता है। निफ्टी एल्गो अगर आपको लेना है देन उसका लिंक भी मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही है, वहां पे आप क्लिक करिए एंड उसमें आप लॉग इन कर सकते हैं। यही सेम इंडिकेटर आपको खुल जाएगा।
तो अब इसकी अगर आप सेटिंग्स में देखेंगे ना, वेल सेटिंग्स में हमने देखा था बहुत सारे ऑप्शंस थे, लेकिन मैंने सारे के सारे इसमें अलग अलग ऑप्शंस क्लोज कर दिए हैं बिकॉज इनके साथ हम और दूसरी वीडियोस बनाएंगे। अभी हमने सिर्फ एक ही ऑप्शन एक्टिवेट किया है जो है show type two signal sensitivity type two three. उसके अलावा आप देखिए सारे के सारे ऑप्शंस पूरे क्लोज्ड हैं। अब ये तो आपने देख लिया ट्रेडिंग व्यू पे, अब मैं आपको साथ के साथ रूल्स बताता रहता हूं एंड उसके साथ मैं आपको ट्रेडिंग व्यू पे भी दिखाता रहूंगा। So you have to take the trade at change in the market trend. तो अब इसका ये मतलब होता है कि अब देखिए जैसे हमें ये सेल सिग्नल आया था एग्जैक्टली 2:50 पीएम पे ट्वेल्थ ऑफ अगस्त, ये 5 मिनट्स का चार्ट है बैंक निफ्टी का मैंने खोला हुआ है, हमें 2:50 पे यहाँ पे सेल सिग्नल आया था। तो सेल सिग्नल का मतलब होता है कि मार्केट फॉल करने वाली है, जहां पे आप या तो पुट ऑप्शन बाय कर सकते हैं या आप कॉल ऑप्शन सेल कर सकते हैं। हमें उससे पहले देखना है अगर मार्केट ने अच्छी खासी बुलिश मूव की है एंड उसके बाद अगर आपको सेल सिग्नल मिल रहा है, मतलब यहाँ पे मार्केट का ट्रेंड चेंज होने वाला है एंड तुरंत हम वहां पे ट्रेड लेंगे। ठीक है, बहुत ज्यादा सिंपल सी चीज है, बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना। तो यहाँ पे हमें सेल सिग्नल आया है, इसका मतलब है कि मार्केट हमें बता रही है, मार्केट हमें पहले ही सिग्नल दे रही है कि भाई यहाँ पे अब आप शॉर्ट की ट्रेड ले लीजिए, अब मार्केट फॉल करने वाली है। अब उससे पहले हमें ये देखना है कि क्या मार्केट ऊपर गई थी। वेल यस, मार्केट ऊपर गई है बिकॉज ये सेल सिग्नल से पहले आप देखेंगे तो चैनल अच्छा खासा ग्रीन कलर का है एंड मार्केट ऊपर गई है, तो मार्केट ऊपर गई है एंड ऊपर के लेवल पे अब हमें सेल सिग्नल मिल रहा है, मतलब यहाँ से चांस है कि मार्केट वापस फॉल कर सकती है एंड इसीलिए अब हम ये ट्रेड लेंगे। एंड एग्जाम्पल के तौर पे ना मैं आपको एक और यहाँ पे एग्जाम्पल दिखा देता हूँ। जैसे आप ये 10:15 वाली कैंडल देख सकते हैं ट्वेल्थ ऑफ अगस्त, यहाँ पे हमें बाय सिग्नल मिला था। अब बाय हमें करने से पहले हमें उससे पहले देखना है कि क्या मार्केट फॉल की थी। वेल, अब मान लो हमें बाय सिग्नल इधर मिला है, तो अब हमें उससे लेफ्ट हैंड साइड पे देखना है कि क्या हमें सेल सिग्नल मिला है। वेल, अगर मार्केट फॉल की है एंड एकदम नीचे के लेवल पे अगर हमें बाय सिग्नल मिलता है, बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि मार्केट वापस ऊपर जा सकती है। तो इसलिए मैंने इसमें ये वाला हल्का सा ट्वीक किया है कि जब भी आपको बाय या सेल सिग्नल मिलता है उससे पहले आप देखिए लेफ्ट हैंड साइड पे मार्केट ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव होनी चाहिए। अगर मूव हो रही है हम वहां पे ट्रेड लेंगे। जैसे 250 पे हमें यहाँ पे सेल सिग्नल मिला है, उससे पहले मार्केट ऑपोजिट मूव की थी, मार्केट ऊपर गई थी एंड अब हमें नीचे का सिग्नल मिल रहा है तो हम यहाँ पे ट्रेड लेंगे। उसके बाद अगेन 10:15 पे हमें यहाँ पे बाय का सिग्नल मिला है, मतलब मार्केट ऊपर जाएगी। उससे पहले मार्केट ऑपोजिट मूव की थी बिकॉज मार्केट फॉल की थी एंड यहाँ पे बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि मार्केट ऊपर जा सकती है एंड इसलिए अब हम ट्रेड लेंगे। सो कैंडल फॉर्मेशन यहाँ पे कैसी होनी चाहिए, अगर आपको सेल सिग्नल मिलता है and then obviously bearish candle होनी चाहिए, जो रेड कलर की कैंडल होनी चाहिए। एंड अगर आपको बाय सिग्नल मिल रहा है देन ऑब्वियसली बुलिश कैंडल होनी चाहिए ग्रीन कलर की। एग्जैक्टली 250 पे जब हमें सेल का सिग्नल आया है, मतलब मार्केट बेरिश होने वाली है, हमें यहाँ पे रेड कलर का कैंडल होना चाहिए, बेरिश कैंडल। एंड ये आप देख सकते हैं क्लियरली बेरिश कैंडल है, तो हम डेफिनेटली ट्रेड लेंगे।
एंड उसके बाद जब भी बाई सिग्नल आता है एक बुलिश ग्रीन कलर की कैंडल होनी चाहिए। तो ये अच्छी खासी बुलिश कैंडल है एंड इसके एंड पे हम यहाँ पे ट्रेड ले लेंगे एंड बहुत अच्छी यहाँ पे हमने डायरेक्शन पकड़ ही ली है। तो स्टॉप लॉस रहेगा आपका उसी एंट्री कैंडल के ऊपर या नीचे। इसका ये मतलब है कि जैसे आप देखिए 250 वाली जो कैंडल है उसके एग्जैक्टली एंड पे, मतलब 50,634 पे आप यहाँ पे ट्रेड लेंगे। देन अब आपका स्टॉप लॉस क्या होगा? आपका स्टॉप लॉस होगा ये एंट्री वाले कैंडल के ऊपर जो लगभग 50,733 का है, लगभग 102 पॉइंट का आपका स्टॉप लॉस होगा, ठीक है। एंड वैसे ये बाय वाले ऑप्शन में भी आप देखिए, बाय का जो सिग्नल है उसके एग्जैक्टली एंड पे, कैंडल के एंड पे आपका यहाँ पे स्टॉप लॉस होगा जो लगभग 180 पॉइंट्स का हो जाता है। अब गाइस इसमें कभी-कभी ये भी हो सकता है कि कैंडल बहुत ज्यादा बड़ी बन जाए। अगर कैंडल बहुत ज्यादा बड़ी बन जाती है देन उसके 50% से स्लाइटली नीचे भी आप यहाँ पे स्टॉप लॉस रख सकते हैं। सो अगर आपको लग रहा है कि 187 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस थोड़ा ज्यादा बड़ा है, देन इस कैंडल के 50% के स्लाइटली नीचे लगभग 50,348 पे भी आप यहाँ पे स्टॉप लॉस रख सकते हैं, वो भी अच्छे से वर्क करता है, ठीक है। तो स्टॉप लॉस का आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया हो। बस जो भी एंट्री कैंडल है उसके ऊपर या नीचे यहाँ पे स्टॉप लॉस रखा जाएगा। एंड टारगेट आपका रहेगा one is to two. Risk to reward हमें हमेशा वन इज टू टू का एटलीस्ट लेना पड़ेगा। अब देखिए जैसे आपने इस कैंडल के एंड पे ट्रेड ली 50,630 पे, तो स्टॉप लॉस आपका रहेगा लगभग 108 पॉइंट्स का। देन 108 इंटू टू लगभग हो जाता है 216 पॉइंट्स। देन आपको टारगेट एटलीस्ट 216 पॉइंट्स का रखना चाहिए, जो देखिए 930 वाली कैंडल पे अगले दिन बहुत ही आराम से आपको मिल गया है। वेल, इसमें आपको ना वन इज टू का टारगेट तो बहुत ही ज्यादा प्यार से मिलने वाला है। अभी मैं आपको बैक टेस्ट करके भी दिखाऊंगा, आपको फुल कॉन्फिडेंस हो जाएगा। अब देखिए वापस से ये जो 10-15 वाली कैंडल है, अब यहाँ पे स्टॉप लॉस आपका रहता लगभग 180 पॉइंट्स का, तो लगभग आपका 360 पॉइंट्स का यहाँ पे टारगेट होता एंड आपको 360 पॉइंट्स का टारगेट बहुत ही ज्यादा प्यार से मार्केट ने दे दिया है। एंड लास्ट पॉइंट है कि मैक्सिमम आपको 2 या 3 ट्रेड ही लेनी है एक दिन में, उससे ज्यादा ट्रेड मत लेना, बिकॉज हमें ओवर ट्रेडिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है इसमें। वेल, I am sure आपको भी लग रहा होगा कि भाई कितने सिंपल से रूल्स हैं, बट यही है कि बहुत ज्यादा अच्छे से वर्क करता है। एंड गाइस इसमें एक और चीज याद रखना कि जब भी मार्केट में बहुत बड़ा गैप अप या गैप डाउन हो रहा है, उस समय अगर मार्केट आपको सिग्नल दे रही है गैप अप गैप डाउन में, आप उसमें ट्रेड अवॉइड भी कर सकते हैं, बिकॉज ये जो ग्रीन और रेड कलर की रेंज है ना, उससे पास होनी चाहिए कैंडल, तो ही उसमें अगर आप ट्रेड लेंगे तो आपके लिए ज्यादा बेटर है। अब ना यहाँ पे मैंने आपको पूरी स्ट्रेटजी समझा दी है, मैं बस क्विकली 30 सेकंड के अंदर आपको वापस एक बार रिकैप कर देता हूँ पूरी स्ट्रेटजी, उसके बाद हम थोड़ा इसको बैक टेस्ट देखेंगे। सो स्ट्रेटजी ऐसे है कि जैसे ही हमें सेल सिग्नल मिलता है हम वहां पे शॉर्ट की ट्रेड लेंगे, जहां पे या तो आप पुट ऑप्शन बाय करेंगे या आप कॉल ऑप्शन सेल करेंगे। एंड सेल सिग्नल से पहले आपको ये देखना है कि मार्केट थोड़ी सी बुलिश होनी चाहिए एंड उसके बाद आपको सेल सिग्नल मिलेगा, तो रिवर्सल में हम यहाँ पे ट्रेड लेने वाले हैं। वैसे ही बाय सिग्नल में होने वाला है, अगर आपको बाय सिग्नल मिल रहा है उससे पहले आपको देखना है अगर मार्केट फॉल की है उसके बाद ही हम बाय सिग्नल पे ट्रेड लेंगे बुलिश का। एंड दूसरी चीज ये है कि जब भी सेल सिग्नल आता है कैंडल बेरिश बननी चाहिए रेड कलर की, जब भी बाय सिग्नल आता है कैंडल बुलिश बननी चाहिए ग्रीन कलर की। स्टॉप लॉस हमारा कैंडल के ऊपर रहेगा अगर सेल सिग्नल है, एंड स्टॉप लॉस हमारा कैंडल के नीचे रहेगा अगर बाय सिग्नल है। अगर कैंडल बहुत ज्यादा बड़ी है देन आप उसके 50% पे भी यहाँ पे अपना स्टॉप लॉस रख सकते हैं।
टेक प्रॉफिट आपका कम से कम आपको वन इस टू टू का रखना है, तो जितने पॉइंट्स का आपको स्टॉप लॉस है उससे एटलीस्ट डबल का आपको यहाँ पे अपना टारगेट रखना पड़ेगा। एंड जैसे जैसे आपको मार्केट में कॉन्फिडेंस आएगा आप उसको ट्रेल कर सकते हैं एंड वन इस टू टू से one is to three, one is to four का भी आप यहाँ पे टारगेट ले सकते हैं। तो लास्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, जब भी ये सिग्नल बहुत बड़े गैप पे गैप डाउन पे आता है आप ये ट्रेड अवॉइड कर सकते हैं, बिकॉज कैंडल और ये जो ग्रीन और रेड कलर के जो जोन्स बने हैं उसके पास ही होनी चाहिए मार्केट, तो ही आप वहां पे ट्रेड लेंगे। ठीक है, बस यही सिंपल सी स्ट्रेटजी है। अब ना मैं आपको एकदम पीछे लेके चलता हूं चार्ट में। देखिए अभी जब मैं ट्रेड बना रहा हूं रिसेंट यही सिग्नल था एंड इसी के साथ मैंने आपको पूरी स्ट्रेटजी समझाई है। अब ऐसा नहीं है कि मैं आपको सिर्फ प्रॉफिटेबल दिन ही दिखाने वाला हूं या सिर्फ लॉस वाले दिन दिखाने वाला हूं, मैं बस रैंडमली पीछे जाऊंगा एंड यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा कि कितनी ट्रेड्स हमें मिली हैं एंड कितना टारगेट आप यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते थे। तो अब सबसे पहला जो सिग्नल हमें मिला है 250 पे, वेल डेफिनेटली हम यहाँ पे ट्रेड लेते। उससे पहले मार्केट बुलिश थी, उसके बाद सेल सिग्नल हम ट्रेड लेते, हमारा टारगेट बुक हो गया है। एंड उससे पहले हमें 10:15 पे सिग्नल मिला था, यहाँ पे भी हम ट्रेड लेते हैं बिकॉज उससे पहले बेरिश मार्केट थी, हमारा टारगेट बुक हो गया है। अब उससे पहले सिग्नल आया था एग्जैक्टली 3:10 पे नाइन्थ अगस्त, यहाँ पे हम ट्रेड नहीं लेते बिकॉज यहाँ पे मार्केट कंफ्यूज थी, सेल सिग्नल आया है एंड उससे पहले अगर आप देखेंगे मार्केट बहुत ज्यादा बुलिश नहीं थी, मार्केट साइडवेज चल रही थी, इसी वजह से हम यहाँ पे ट्रेड नहीं लेंगे। गाइस जो भी मैंने रूल्स बताए हैं अगर उसमें से कोई एक भी क्राइटेरिया फुलफिल नहीं हो रहा है हम वहां पे ट्रेड नहीं लेंगे। अब उसके बाद ये बाय सिग्नल आया है एग्जैक्टली 130 पे, बट यहाँ पे भी हम बाय नहीं करेंगे बिकॉज उससे पहले मार्केट कोई ऐसी बेरिश नहीं थी जिसकी वजह से हम यहाँ पे ट्रेड नहीं लेंगे। अब देखिए बहुत ज्यादा सिंपल सा रूल है ना, जिसकी वजह से आपकी जो दो ट्रेड्स हैं जहां पे आपका स्टॉप लॉस हिट हो सकता था वो आपका हिट नहीं होगा बिकॉज हमने रूल्स फॉलो किया है। अब उसके पहले ये सिग्नल आया है 9:20 पे नाइन्थ अगस्त। वेल यहाँ पे बाय सिग्नल आया है बट यहाँ पे हम ट्रेड नहीं लेंगे बिकॉज बहुत सारी चीजें हैं जो हमारे रूल्स के अगेंस्ट है। सबसे पहली चीज गैप अप है एंड ये जो ग्रीन कलर का जोन है उससे काफी दूर है कैंडल, प्लस जिस कैंडल पे बाय सिग्नल आया है वो इतनी ज्यादा बुलिश कैंडल नहीं है बिकॉज ये रेड कलर की कैंडल है। अगर यही सेम कैंडल ग्रीन कलर की होती देन हम उसमें सोच सकते थे, तो इसलिए इस सिचुएशन पे भी हम ट्रेड नहीं लेंगे। अब उसके बाद आ जाता है अगली कैंडल, वेल वन फाइव की जो कैंडल है एट्थ अगस्त की, इस कैंडल पे भी हम ट्रेड नहीं लेंगे बिकॉज इससे पहले आप देखेंगे मार्केट बुलिश थी, वो हमारा क्राइटेरिया फुलफिल हो गया है बिकॉज मार्केट बुलिश थी, ऊपर गई है, फिर हमें वहां पे सेल सिग्नल आया है, हम वहां पे शॉर्ट करते, लेकिन कैंडल इतनी ज्यादा बेरिश नहीं बनी है बिकॉज इवन दो ये रेड कलर की है लेकिन नीचे की तरफ विक है, प्रॉपर बेरिश कैंडल होनी चाहिए तो ही हम वहां पे ट्रेड लेंगे। तो ये वाली कैंडल पे भी हम ट्रेड ना लेते। अब उसके बाद 11:15 की जो कैंडल है एट्थ अगस्त, वेल यहाँ पे भी आप ट्रेड नहीं लेते बिकॉज मार्केट बहुत ज्यादा बेरिश नहीं थी एंड उससे पहले जो रेड कलर का चैनल है वो एकदम ही फ्लैट चल रहा था। अब गाइस इसमें ऐसा नहीं है कि आपको हर रोज ही ट्रेड मिलने वाली है, कभी-कभी कुछ दिन ऐसा हो सकता है आपको ट्रेड नहीं मिलेगी, लेकिन जब भी ट्रेड मिलेगी ऐसा पैसा देने वाली है, तो इसलिए थोड़ा सा पेशेंस आपको रखनी ही पड़ेगी। ठीक है, अब उससे थोड़ा और पहले चलते हैं एंड देखते हैं। अब देखिए ये वापस आपको बाय सिग्नल मिला है 9:15 पे, बट हम अगेन ट्रेड नहीं लेंगे बिकॉज गैप अप है एंड यहाँ पे बुलिश कैंडल नहीं बनी थी। अब देखिए अगेन 10:20 AM पर सिक्स अगस्त पे बहुत जबरदस्त ट्रेड मिली है, सेल सिग्नल, यहाँ पे हम ट्रेड लेंगे। उसका कारण क्या है, उससे पहले बुलिश कैंडल थी, वेरी गुड, एंड उसके बाद जो एंट्री कैंडल है वो हमारी बेरिश रेड कलर की कैंडल ही है, तो यहाँ पे स्टॉप लॉस इसके ऊपर रहेगा, टेक प्रॉफिट हमारा वन टू टू रहेगा, बहुत ही अच्छे से मिल गया हमें। एंड उससे पहले भी अगर आप देखेंगे 125 वाली जो कैंडल है उस पर भी हम ट्रेड लेंगे, हमें बाई सिग्नल मिला है। उससे पहले मार्केट काफी ज्यादा बेरिश थी, मार्केट फॉल की थी एंड नीचे के लेवल पे हमें बाई सिग्नल मिला है, मतलब काफी चांस है कि मार्केट ऊपर जा सकती है। वन इस टू टू का टारगेट हमें मिल ही गया है, आपके सामने ही है ये। अब गाइस ये तो मैं कितने भी पीछे आपको लेके जा सकता हूँ और मैं आपको कंटिन्यूसली दिखा सकता हूँ, बट जितना भी मैंने आपको यहाँ दिखाया है आई एम श्योर आपको ये रियलाइज हो रहा होगा कि कितने नंबर ऑफ टाइम्स आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट होता है, जो काफी कम है एंड बहुत ज्यादा चांस है कि आपको टारगेट मिल सकता है। सो, लगभग 85 से 90% की एक्यूरेसी तो आपको मिल ही रही है ये स्ट्रेटजी में, प्लस इसमें आप ऑप्शन बाइंग भी कर सकते हैं एंड ऑप्शन सेलिंग भी कर सकते हैं। वेल, ये इंडिकेटर के बारे में अगर आपको कोई भी डाउट है, मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही इनका मैंने कस्टमर केयर का नंबर भी दिया हुआ है, उसको आप व्हाट्सएप पे उनको पूछ सकते हैं जो भी आपको डाउट है। एंड लॉग इन करने के लिए निफ्टी एल्गो का लिंक भी मैंने दिया हुआ है, उस पर जाके आप लॉग इन कर सकते हैं। सो, यही था ये पूरी स्ट्रैटेजी के बारे में। वेल, ऐसी अगर आपको और भी स्ट्रैटेजी चाहिए इसी इंडिकेटर के बेसिस पे, मुझे आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना कि नेक्स्ट पार्ट रिक्वायर्ड, ताकि मुझे समझ आ जाएगा कि आप भी बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड है ये इंडिकेटर के साथ, देन डेफिनेटली उसकी भी हम और ज्यादा वीडियोस बनाएंगे। सो, यही था इस वीडियो के बारे में। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो एंड कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला हो। Thank you for watching the video with lots of patience. Let's meet in the next video then.